Hello everyone, आज के इस session में हम class 8 science के chapter force and pressure का एक और ना topic discuss करने जा रहे हैं and that is atmospheric pressure. Previous session में हमने बात करी थी pressure exerted by gases topic के ओपर और आज के session में हम बात करेंगे atmospheric pressure की. So I hope आज के session का जो target है वो सब बच्चों को हो गया होगा एकदम clear. तो यह काम करते हैं जल्दी से आज की session को हम start करते हैं. So this is विभूती खरे, welcome to magnet brains जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures मिलते हैं बिल्कुल free of cost. यानि की magnet brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी पितरगा payment करने की या package purchase करने के requirement बिल्कुल भी नहीं है. क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है, quality education बिल्कुल free of cost. तो इसे अच्छी बात से हम start कर लेते हैं, आज का हमारा ये session जहाँ पे हम बात करेंगे atmospheric pressure क्यूपन. अब इससे पहले कि हम atmospheric pressure को discuss करें, मैं ये चाहती हूँ कि previous session में जो हमने अपना topic पढ़ा है, pressure exerted by gases, previous session में मैं आपको समझाया था कि हमारी जो gases हैं, अगर आप उनको store करना चाहते हो, तो इसके लिए आपको उन gases को एक vessel या एक container में fill करना पड़ेगा. Suppose मैं एक example ले रही हूँ एक gas का, मेरे पास है hydrogen gas, इस hydrogen gas को अगर मैं store करना चाहते हूँ, तो store करने के लिए इस hydrogen gas को मुझे एक container या vessel में उसे fill करना पड़ेगा. जैसे ही hydrogen gas उस vessel या container में जाएगी, अंदर जाने के बाद ये gas क्या करने वाली है? उस vessel की दीवारों पर यानिकि उसकी walls पर एक pressure exert करने वाली है. सवाल ये है कि आखिर हमारी ये hydrogen gas क्यों वेसल की walls के उपर pressure exert कर रही है? वो इसलिए क्योंकि हमारी जो gas है वो बनी हुई है tiny particles से. और इन tiny particles को हम क्या बोते हैं? molecules. तो हमारी hydrogen gas के पास क्या है? hydrogen molecules हैं. और ये जो hydrogen molecules होते हैं ये movement शो करते हैं. तो आप बोलोगे कि मैं इस से क आप पड़ने वाला है. मतलब अगर किसी gas के molecules movement शो कर रहे हैं तो gas बदले में vessel की walls के उपर pressure क्यों exert कर रही है? इसलिए कर रही है क्योंकि ये जो gas molecules का movement होता है ना ये random होता है. ऐसा नहीं कि सभी कि सभी gas molecules जो है ना बिल्कुल discipline में straight line में सब की सब चले जा रहे हैं. नहीं बोल रहे हैं. गैस molecules की movement को हम क्या बोल रहे है? रेंडम movement बोल रहे हैं. एक line में एक सीथ में जो हैना सभी कि सभी molecules नहीं move करेंगे. हर एक direction में सभी कि सभी molecules move करेंगे. और इस random movement के current क्या होता है? जो gas molecules है ना वो आपस में collide करते हैं, यानि कि आपस में टकराते हैं. ना सिर्फ gas molecules आपस में टकराते हैं, बलकि ये gas molecules वेसल या कंटेनर की दीवारों के उपर जाकर के भी टकराते हैं. वाल्स इससे भी टकराते हैं. अब आप खुद स क्या? फोर्स ही तो ना? हम सब को पता है कि एक प्रेशर का प्रेड्यूस होता है, जब फोर्स एग्जर्ट होता है. तो आप खड़े हुए थे, आपका दोस्त आया, दोड़ते हुए और उसने आपको धक्का मारा, यानि कि उसने आपको पुश किया. इंडरेक्ली आप बो सोजाओ. तो सीरी सी बात है, अगर आपका आपसे, अगर आपका दोस्त आकर के कोलाइड करेगा, कोलीजन से क्या होगा? आप पे एक धक्का पढ़ने वाला है, एक फोर्स पढ़ने वाला है. और इस फोर्स के कारण आप पे एक प्रेशर जनरेट होगा और इस प्रेशर के कारण आप अपनी जगह से डिस्प्लेज भी हो सकते हो तो similarly गैस की molecules जब वैसल की वॉल्स की उपर या वैसल की वॉल्स के साथ क्या करते हैं कोलाइड करते हैं कोलिजन के कारण हम वोते हैं कि एक फोर्स लगता है यह जो पूरी कहानी है यह जो पूरी property है यह सिर्फ hydrogen gas की नहीं है मैंने example के लिए आपको hydrogen gas बताया था यह property सभी gases की होती है सभी gases exactly ऐसे ही behave करती है आई बद समझ में अब अगर हम क्या करें container की volume कम कर दें तो number of collisions per unit area क्या हो जाएंगे बढ़ जाएंगे जिसके current दिवारों पे लगने वाला जो pressure है vessel की दिवारों पे लगने वाला जो pressure है वो और increase हो जाएगा example के लिए मैंना को समझा है था कि मारे पास एक balloon है उस balloon में जब हम हवा भरते हैं वह एर क्या है एर भी तो हम बोलते हैं कि it is a mixture of gases पहले भी हमने पड़ा हुआ है class 8 science में ही तो जब हम एक balloon में हवा भरते हैं air fill करते हैं तो वह balloon full क्यों जाता है actually balloon की जो walls होती है वो कैसी होती stretchable होती है elastic होती है तो जैसे ही air जाएगी हवा जाएगी balloon के अंदर air के जो molecules होंगे न वो क्या करने लगेंगे collision करने लगेंगे आपस में भी और balloon की जो walls हैं उनके साथ भी जो हैना collision करने लगेंगे और इस collision के कारण force लगेगा balloon की balloon की दिवार पर है ना और इस force के कारण एक pressure generate हो जाएगा यानि कि जो हमने air भरी है balloon दो और ये एल जाकर के क्या करी है balloon की वाल्स के ऊपर एक pressure लगा रही है और इस रर्म के काराण जो वाल्स हैं क्योंकि जैसे कि मैंनको बताया कि balloon की जो दिवारे होती है वो कैसी होती स्ट्रेच्फ इवल होती है ना तो I hope यह आपको एक प्रॉपर रिविजिन मिल गया होगा हमारे प्रिविएस सेशन का. अब जल्दी से हम आ जाते हैं आज के हमारे सेशन के टॉपिक के ओपर जो की क्या है? अट्मॉस्फरिक प्रेशन, ठीक है? यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि we live on the earth and there is a lot of air above us. हम कहां रहते हैं? हम रहते हैं अपने planet earth पर. earth पर भी कहां रहते हैं? अर्थ के surface पर रहते हैं. हमारे असपास क्या है? हमारे असपास air है. अब माना air दिखती नहीं है, है ना? लेकिन इसका मरलब यह नहीं कि अगर कोई चीज़ दिख नहीं रही है, तो वो होती नहीं है, वो exist नहीं करती. बिल्कुल करती है. हमारे असपास क्या है? बहुत सारी air है. हम कहां है? प्लैनेट अर्थ पर है. अर्थ पर भी कहां है? अर्थ की सर्फेस पर है. तो आप बोल सकते हों कि अर्थ का जो सर्फेस है, उसके ओपर क्या है? air है. और ऐसा नहीं है कि सपोज ये अगर मैं इसको डाइग्राम से समझाओं तो ये क्या है हमारी अर्थ है ये क्या है हमारी अर्थ है है ना और ये जो मैं बना रही हूँ ये क्या है अर्थ का सर्फेस है तो मैंने आपको अभी अभी समझाया कि अर्थ के सर्फेस के उपर क्या है एयर है सिर्फ एक पोर्शन या दो पोर्शन की बात नहीं है अर्थ के एंटायर सर्फेस के उपर क्या है एयर है और एयर की इसी लियर को हम क्या बोलते हैं एटमॉस्फेयर बोलते हैं याने कि हमारे प्लैनेट अर्थ का क्या है उसका अपना खुद का परसनल एक टो है हमारे Earth का ج को आप बोलोगे कि मैं ये तो हम्हे समझ में आ गया कि Earth के सर्फेस के उपर क्या है Atmosphere है लेकिन कितने उपर तक atmosphere जहना यह exist करता है तो देखों यहां पर क्या लिखा गया है The air In our Atmosphere extends Up to About 300 किलोमेटर Above the surface of the Earth यानि कि अगर आप अर्थ के surface से कहां जाओगे 300 km उचाई पर जाओगे तो तब तक 300 km की उचाई तक आपको क्या मिलने वाला है अर्थ का atmosphere मिलने वाला है तो ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत ही height तक अर्थ का atmosphere होता है नहीं अर्थ के surface के जब आप 300 km उपर जाओगे ना तो उस पूरे 300 km में आपको क्या मिलेगा अर्थ का atmosphere मिलेगा तो क्या लिखा गया है आपे कि we live on the earth and there is a lot of air above us the layer of air above the earth is called atmosphere earth surface के उपर जो एक layer आपको मतलब दिखाई तो नहीं देती है लेकिन आपको पता है कि earth के surface के उपर जब एक पूरी layer है air की उसी को हम क्या बोलते है earth का atmosphere बोलते है उसका personal खुद का atmosphere the air in our atmosphere extends up to about 300 km above the surface of earth the atmosphere contains a tremendous amount of air और इस atmosphere में ना tremendous amount में air present होती है clear रहे चलो next point किया है आच्छा यह जो हमारा earth का atmosphere है न इस atmosphere की भी कई सारी layers होती है सबसे मलब earth surface के सबसे पास वाली जो layer है वो कौनसी है ट्रोप स्वेयर है ट्रोपॉ स्वेयर के आगे कौनसी है Düना स्ट्रेटो स्वेयर है भी ओर आगे कौनसी है मीजो स्वेयर है mesosphere के और आगे कौन सी thermosphere है in fact thermosphere के भी जब हम आगे जाएंगे ना तो पता है आपको कौनसी layer मिलने वाली है exhaust sphere निलने वाली है तो कुल मिलाकर के earth का quantum atmosphere है उसकी कई सारी layers होती है यहाँ पर लिखा भी गया है layers of atmosphere तो अगे pass के फास वाली layer क왔ी atmosphere की troposphere गुझास कर लेते हो तो आप कहां याते हो स्पेस में आ जाते हो, यह जब हमारे एस्टोनॉट्स को स्पेस में जाना होता है आ तो वो एर्थ सर फेस से निकलते है रॉकेट में और शुई करके कहां पहुंच जाते हैं एक्जॉस्फियर के बाहर पहुंच जाते हैं एक्जॉस्फियर के बाल क्या आपको मिलने वाला है स्पेस मिलने वाला है आई बात समझ में अगर हम बात करें ट्रोपोस्फियर लियर की तो यह जो ट्रोपोस्फियर है atmosphere गी ट्रपल स्वेयर यह काफी dense होती है और जैसे जैसे हम earth के atmosphere में उपर की तरफ जाएंगे यानि कि हम ट्रपल स्वेयर से exosphir की तरफ जाएंगे वैसे वैसे जो layers है atmosphere की इंकी density क्या होती जाएगी कम होती जाएगी cat कि ट्रोपोस्वेयर जो लेयर है? वो बहुत जादा Density क्योंकि इसमें बहुत सारे यूनों गैसेज हैं तो gaskip molecules है・ particles& dust particles वगए लगन्व Clear तो ट्रोपोस्वेयर सबसे Densόσ dépend लेयर है एटमॉस्वेयर की out सटैटॉ सबसे थोड़ी कमद ए और अगर हम बात करें कि इसकी mesosphere की, तो mesosphere हम बोल रहे हैं कि stratosphere से भी कम dense है, thermosphere mesosphere से भी कम dense है और exosphere thermosphere से भी कैसी है, कम dense है, तो जैसे जैसे हम troposphere से exosphere की तरफ जाएंगे, earth surface से space की तरफ जाएंगे, जो atmospheric layers की density है, वो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, सबसे ज्यादा dense कौन है, troposphere और सबसे कम dense क रहे इतना क्लियर आप सभी को चलो आगे बढ़ जाते हैं आगे हमारे पास क्या है कि एर हैज़ा वेट एर के पास क्या होता है एक वजन होता है उसका एक वेट है और इसके उपर अल्रेडी हम अपने प्रीवेस सेशन में डिसकर्शन कर चुके हैं अगर आपको याद हो तो म में हवां नहीं भरी हैं दोनों व्लों कैसे खाली हैं तो आपकी जो यह स्टिक होगी बिल्कुल कैसे होगी फोरिफेक्क्ली होरिजॉंटल होगी लेकिन अब आपक्या करो ये वारा जो बलून है ना इसके अंदर आप हवा वर दू हावा वर उन्न siz और और आपकी जो नहीं थी तो आपकी जो स्टिक थी वो कैसी थी होरिजॉंटल थी लेकिन जैसी आपने एक बलून में हवा भरी तो आपकी जो स्टिक है वो जो जिस बलून में हवा भरी है उस बलून की तरफ क्या हो जाएगी जुक जाएगी यानि कि जिस एंड पर स्टिक के जिस एंड पर आपने एयर फिल्ड बलून बांधा होगा ना वो वाला एंड क्या हो जाएगा नीचे की तरफ जोग जाएगा नीचे की तरफ जोगने का मतलब क्या है कि ये वाला जो एंड है ना अमारी स्टिक का ये भारी हो चुका है भारी क्यों हुआ है बलून तो ये भी है ये भी है ल प्रेडी अपने प्रीवेस सेशन में डिसकस कर चुके एक बार मैंने आपको फिर से बता दिया रिवाइस करवा दिया तो एयर का क्या होता है वेट होता है अभी अभी हमने पड़ा कि अर्थ का जो एट्मोस्वेर है उसमें क्या होती है ट्रिमेंडस अमाउंट में एयर होती है एयर का हम बोल रहे है कि क्या है वेट है इसका मतलब क्या कि अर्थ के एट्मोस्वेर में जो ट्रिमेंडस अमाउंट अफ एयर है उसका क्या होने वाला ह एक enormous weight होने वाला है बहुत ज्यादा वजन होने वाला है अर्थ के atmosphere में जो air पाई जाती है उसका weight बहुत ज्यादा होने वाला है तब weight of atmosphere exerts a pressure on the surface of the earth अब देखो हमारी जो planet earth है ना उसको दुनिया की सभी चीजों से जो है ना बहुत प्यार है non living कोई भी object होगा living organism होगा in fact earth का जो atmosphere है ना उससे भी अर्थ को बहुत प्यार है जिसके कारण अर्थ क्या करती है इस atmosphere को भी अपनी दरफ खीचने की कोशिश करती है करती क्या exactly खीचती ही है जैसे मैंना को बताया था कि अगर हम जो है ना मिरे पास ये pen है इस pen को अगर मैं छोड़ दू हवा मैं ऐसी छोड़ दू तो क्या यह हवा में float करता रहेगा नहीं ultimately यह कहां ज साथ क्योंकि अर्थ हम भी क्या कर रही है लगातार एक attractive force लगा रही जिसके कारण हर एक चीज़ दुनिया की हर एक चीज़ कहां जाती है अर्थ के उपर ही जाकर के land होती है आई बात समझ में तो similarly earth का जो atmosphere है atmosphere में जो air है इस atmosphere इस air के उपर भी अर्थ क्या करती है एक attractive gravitational force ल और earth क्या कर रही है हमको अपनी तरफ खीचने की कोशिश कर रही है तो हमारा यह जो वजन होगा ना यह एक force की तरह काम करेगा और यह force कहां लगने वाला है नीचे की तरफ याने की earth पर ही क्यों लग रहा है क्योंकि earth ही हमें खीच रही हमें कोई shock नहीं है अर्थ के उपर एक फार्ड करने का बहारे हमारा जो वजन है यह वजन क्या करAudi का ही काम कर रहा है यहांको लगराए इसी प्रेशर के कारण रेत में क्या होने वाला है गड़ा होने वाला है जहां पे भी हम खड़े रहेंगे सिमिलर्ली अर्थ के सर्फेस के ऊपर जो उसका एट्मॉस्वेर है उस एट्मॉस्वेर के ऊपर भी क्या करने वाली है अर्थ एक अट्राक्टिव फोस्व लगाने वाली है अभी अभ का जो वेट होगा एयर का जो वजन होगा यह वेट क्या करने वाला है फोर्स की तरह ही काम करने वाला है तो अगर अर्थ एयर को अपनी तरफ खीचेगी तो एयर का जो वजन होगा जो वेट होगा वो एक फोर्स की तरह काम करेगा और यह फोर्स भी कहां लगेगा डाउन्व प्रेशर को हम बोलते हैं क्या atmospheric pressure i hope आप सबको समझ में आया होगा कि exactly atmospheric क्या pressure क्या होता है कि हमारा क्या है planet Earth है उसका service है सर्क्यों surface के उपर क्या है atmosphere है एक मॉसर में क्या है बहुत ज्जादा एर है उस एर का क्या होता है वजन होता है वेट होता है अब अब एक करेगी इस atmosphere को भी अपनी तरफ पगड़ करके खीचेगी अट्रैक्टिफ फोस लगाएगी याने की जो एयर है atmosphere के अंदर वो भी क्या होगी उसके ऊपर एयर की ऊपर अर्थ क्या कर रही है attractive force लगा रही नीचे की तरफ तो एयर का जो वजन होगा वो एक force की की तरह काम करेगा और ये force ultimately कहां लगने वाला है downwards direction में यानिकी earth surface के ऊपर ही लगने वाला है और इस force के कारण एक pressure produce होगा earth surface पे और इसी pressure को हम बोलते है atmospheric pressure क्योंकि ये pressure किसके कारण लग रहा है तो इसलिए इसको हम क्या बोलते है atmospheric pressure बोलते हैं so the weight of atmosphere exerts a pressure on the surface of the earth and on all the objects on the earth including ourselves ये जो atmospheric pressure लग रहा है ये सिर्फ अर्थ के surface में लग रहा है बई मैंना को पहली बताया था कि हम कहां है और पी तो हैं लेकिन अर्थ पे पी कहां है अर्थ के surface पे है हैं argi surface पे हिम कडे हैं हमारे अलावा और भी बहुत सारी चीजिज है art के surface बेख तो यह जो atmospheric pressure लगने वाला है ना ये असे surface अलोगे गा ही साथ ही साथ ही साथ Earth की सर फिस्पे चाल लह जो हम है in the atmosphere exam में लिखने के लिए आएगा कि atmospheric pressure क्या होता है तो जैसे मेरा को पूरी कहानी सुनाई है पूरी की पूरी आपको वैसी लिख करके नहीं आनी है आपको जो है ना एक sentence के अंदर maximum दो sentence के अंदर आपको atmospheric pressure अपने teacher को संधाना पड़ेगा कि यह होता atmospheric pressure कि it is the atmospheric pressure is the air pressure क्या है atmospheric pressure एक air pressure ही है which is exerted by the pressure कौन exert कर रहा है तो by the weight of air air का जो वजन है वो pressure exert कर रहा है यह air कहां present है हमारे earth के atmosphere में present है तो atmospheric pressure कुछ नहीं एक air pressure ही है यह pressure कौन exert कर रहा है air का वजन यह air कहां है atmosphere में है क्योंकि air का वजन क्या कर रहा है एक force की तरह काम कर रहा है और यह force कहां लग रहा है downwards direction में क्यों क्योंकि अर्थ ही कीच रही है अर्थी वोडरी नीच आओ नीच आओ नीच आओ नीच आओ तो बिचारी air क्या करेगा एट्मोस्फेर की, वो तो अपना जो वजन है, जो की एक फॉर्ष की तरह काम कर रहा है, वो फॉर्ष कहा लगाएगी, नीचे ही लगाएगी ना, अर्थ सर्फेस की तरफ. तो प्रेशर भी कहा लगेगा, नीचे की तरफ अर्थ सर्फेस पे और पर हम खड़ है न हम पे भी उतना ही लगने वाला है हर एक चीज पर लगने वाला है चलिए आगे बढ़ जाते हैं इन अदर वर्ट्स दूसरे शब्दों में हम क्या बोल सकते हैं कि atmospheric pressure is due to the weight of air present in the atmosphere above us atmospheric pressure क्यों है so is due to the weight of air air की वजन के कारण है जो की कहा present atmosphere में above us हमारे उपर just as the pressure in a liquid acts in all the direction in the same way atmospheric pressure also acts in all the directions even upwards जैसे कि हमने अपने previous pressure exerted by liquids session में देखा था कि अगर आपके पास एक container में liquid भरा हुआ है अगर आपके container में क्या भरा हुआ है एक liquid भरा हुआ है तो इस liquid के आप किसी भी point पे किसी भी point पे जो pressure लग रहा है वह pressure क्या होने वाला है equal होने वाला है in all the directions यहनिकी liquid में आपने एक point ले लिया है इस point पे लगने वाला जो pressure है वह बराबर है कैसे बराबर है यहनिकी हर एक direction में हरे direction में जो pressure लगेगा इस point के ओपर क्या आप भी जी समझ रहे हैं कि आपके पास एक कंटेनर है उसमें अपने लिक्विड भरा हुआ है is लिक्विड में आप केवल एक पोईंट को अभी कंसीडर कर रहे हैं तो इस एक पॉइंट पे लगने वाला जो प्रेशर है वह कैसा है बराबर बराबर है similarly atmospheric pressure में भी हम यही बोल रहे हैं कि earth के atmosphere में जब आप जाओगे earth के atmosphere में जब आप जाओगे तो atmosphere में आप कोई भी point ले लो उससो point पे लगने वाला जो pressure होगा न हर एक direction में कैसा होगा बराबर बराबर होगा चलो इस point ना significance क्या है यह हम आगे समझेंगे आगे कहां इसी session में लेकिन थोड़ी देर बाद अभी हम क्या परते है magnitude of atmospheric pressure कि हमारे इस atmospheric pressure का क्या कोई magnitude होता है चलो देख लेते हैं we know that pressure is force per unit area जैसे कि मैं आगको हमेशा बोला है pressure का जो formula है वो आपको कभी नहीं भूला है pressure is equals to force upon area या आप इसको बोल सकते हो pressure is force per unit area so now if we imagine a unit area of earth's surface and a very tall column filled with air standing on it हमने करा क्या कि हम हम कहां है भई earth's surface में है तो हम earth के surface पे एक unit area लेते हैं now we imagine a unit area of earth's surface याने कि हमने earth's surface इस पे एक area choose किया है उस area की जो लंबाई है जो चौड़ाई है वह कितनी है वन इडिर है वन मीटर है तो आप बोलोगे कि मैं अगर आप earth's surface के ऊपर एक area जो है ना चूस कर रही हो और उस area कि लंबाई किती है वन दितर है छोड़ाई उस सर्फेस के ऊफर और स्कुराइर रीजन की जो चौड़ाय और जो लंबाई है मलभ स्कुरेर था आउट अभर बराबर होने वाले कितनी ओने वाली है वान मीटर मीटर बिटाब शहाम यह बता हो कि इस पूरे एरिया का स्कुराय एरिया का एरिया कितना आने वाला है तो स्क्वेर का एरिया क्या होता है भाई साइट स्क्वेर तो वन मीटर का स्क्वेर कर दो कितना जाएगा वन मीटर स्क्वेर तो हमने क्या करा अर्थ सर्फेस के ऊपर हमने एक यूनिट एरिया लिया है इस एरिया का टोटल एरिया कितना है 1 meter square है ठीक है अब इसी एरिया पे जो हमने square बनाया है ना यह जो हमने area लिया है earth surface के उपर इसी surface के उपर हम क्या करेंगे कुछ इस तरीके से एक लंबा सा column रख देंगे देखो आपर क्या लिखा गया है कि now we imagine a unit area of earth's surface and a very tall column filled with air standing on it यह जो हमने area लिया है इसी area के उपर हम इस तरीके का एक लंबा सा tall column रख देंगे और यह column भी कैसा है इसमें air filled है now standing on it then the weight of air in this column will be the atmospheric pressure at that place अब क्योंकि इस column में भी क्या है air है air का क्या है वजन है यह जो आपके पास column है यह कहां रखा गया है earth के surface पर ही रखा गया है तो ultimately होगा क्या इस column के अंदर जो air है इस air को earth क्या करें कि अपनी तरफ खीचेगी उसके उपर attractive force लगाएगी जिसके कारण इस air का जो weight है यह weight एक force की तरह काम करेगा और यह force ultimately कहां लगने वाला है इस column के bottom में ही लगने वाला है यानि की earth surface पर ही लगने वाला है और इस force के करेंड क्या होगा एक pressure generate होगा तो इस pressure को हम क्या बोल सकते हैं विल बी दा atmospheric pressure at that place कि इस particular place पर लगने वाला क्या होगा वो atmospheric pressure होगा बैसी इसी बात है अब हम क्या कर रहे हैं हम अर्थ का entire atmosphere consider नहीं कर रहे हैं हमने अर्थ का एक अर्थ की surface पर हमने एक area choose किया है unit area हमने लिया है वहाँ पर हमने एक लंबा सा column रख दिया है और उस column में भी क्या भरी हुई है air भरी हुई है तो अब यह जो air है इसके उपर फिल्ड एयर का जो वजन है जो कि एक force की तरह काम कर रहा है यह force कहां लगने वाला है इस unit area में ही लगने वाला है यानि कि इस force के करण क्या होगा pressure exert होगा और यह pressure कहां लगेगा इस unit area में लगेगा यानि कि यह pressure क्या कहलाएगा atmospheric pressure of this particular place इस particular unit area पे लगने वाला क्या होगा वो atmospheric pressure होगा ठीक है since the SI unit of area is square meter therefore we can also say that the atmospheric pressure is equal to the weight of air present in very tall column of air standing on one square meter area of the earth आसान शब्दों में क्या समझाया गया है कि हम यह भी बोल सकते हैं कि atmospheric pressure किसके बराबर है to the weight of air present in a very tall column बैसी सी बात है this atmospheric pressure की हम बात कर रहे है कि atmospheric कहां लग रहा है इस unit area में ही लग रहा है atmospheric कहां का है इस unit area कही है यह atmospheric pressure आखिर लग क्यों रहा है क्योंकि force लगा है pressure तभी आता है जब force रगता है और force किसकी वज़े से लगा है तो इस air के वज़न की कारण लगा है तो आप बोल सकते हो ना कि air का जो वज़न है वो किसके बराबर हो जाएगा उसके pressure के बराबर हो जाएगा तो यहां पे भी वही समझाय जा रहा है कि atmospheric pressure किसके बराबर है weight of air के बराबर है जो की यह air कहां present है एक very tall column में जो की कहां खड़ा है one square meter area of the earth पर खड़ा है ठीक है? तो सीधी सी बात है atmospheric pressure को ना अपने का या atmospheric pressure का जो magnitude है वो किसके बराबर होता है air के बजन के बराबर होता है और आसान शब्दों में मैंने आपको समझा दिया चीक है? चलो आगे बढ़ जाते हैं हम आगे हमारे पास क्या है on the surface of earth the atmospheric pressure is maximum at the sea level मतलब हम अभी कहां है earth के surface पर ही है हम earth के surface के उपर नहीं उठ रहे है earth के surface पर ही है earth के surface पर हम बोल रहे हैं कि sea level पर जो atmospheric pressure है वो कैसा होता है maximum होता है अब आप मुझे ये बताओ इसके पहले जो हमने अपना topic पड़ा था pressure exerted by liquids वाला उस topic में मैंना को क्या समझाया था कि हमारे पास क्या है एक container है और उसमें हमने क्या भरा हुआ है suppose पानी भरा हुआ है क्या भरा हुआ है उसमें हमने पानी भरा हुआ है और इस पानी की भी हमने क्या करी थी आप बोल सकते हो कि इसको हमने तीन अलग-अलग layers में जो है ना separate किया था मैंने एक कंटेनर में पानी भरा और उस पानी को हमने तीन लेयर में separate कर दिया था तो आप मुझे यह बताओ कि कौनसी वाली लेयर के उपर मैंने आपको समझाया था कि उस पर जो प्रेशर है वो सबसे ज़्यादा लगेगा मरब आपके पास कंटेनर आया उसमें प यह अगर यह first layer है यह second layer है और यह तीसरी layer है तो तीसरी layer पे प्रेशर सबसे ज़्यादा लगने वाला है क्यों लगने वाला है क्योंकि इस तीसरी layer के उपर क्या है पानी की दो और layer है और दो और layer का मतलब क्या है इतना सारा पानी है तो इतने सारे पानी का इतना सारा वज लगा बैब टीसरी लेइर पे ही लगया जिसके कारण तीसरी लेइर में जो प्र dogs अबसे जाधा होगा और यह जो फास्ट लेएर है ना सद्सक्राइब की सर्फिस्के प्रेशर सबसे कम होगा क्यों होगा क्यों कि सास्ट लेयर जो है यह तीसरी हो गए यह फर्स्ट हो गई तो फर्स्ट लेयर का जो सर्फिस है उस सर्फिस के उपर तो कुछ है ही नहीं पानी है नहीं तो इसका मतलब क्या फर्स्ट लेयर के सर्फिस पे प्रेशर बहुत ही काम होगा और तीसरी लेयर के अंदर आप हो सकते हो कि पा भी अभी समझाया कि Earth के atmosphere की क्या होती है layers होती है और जैसे जैसे हम Earth के atmosphere में उपर की तरफ उठेंगे space में जाएंगे Earth के atmosphere से तो आप बोल सकते हो कि जो density है layers की वो क्या होती जाएगी कम होती जाएगी अब अगर आप खड़े हो कहाँ पर अभी अर्थ के सरफेस पर आप सी लेवल पर हो तो इस पॉइंट पर प्रेशर कैसा होगा maximum होगा क्यों maximum होगा इसको अगर मैं डाइग्राम से समझाऊंग आपको तो यह देखो आप कहां खड़े हो, Earth के surface पे खड़े हो, sea level पे, ठीक है, आप यहां खड़े हो, तो इस point पे pressure कैसा होगा, maximum होगा, क्यों maximum होगा, क्योंकि इस point पे, इस point पे देखो जाना, इस point के उपर कितनी सारी जो है न, layers है, atmosphere की, और इन सभी की layers का क्या होने वाला है, भाई, जो layers है, उ तो इस point पे आप बोल सकते हो, Earth के surface पे, at sea level, इस point पे, इस point के उपर, बहुत सारी क्या है air है, और इस बहुत सारी air का बहुत सारा वजन होगा, बहुत सारा वजन मतलग की बहुत सारा force, और बहुत सारा force मतलग की बहुत सारा pressure, तो आप बोल सकते हो कि at the surface of Earth, sea level पे atmospheric pressure maximum होता है क्यों क्योंकि इस पॉइंट पर इस पॉइंट की ऊपर आप बोल सकते हो कि बहुत सारी एयर होती है जितनी एयर होगी उतना ज्यादा उसका वजन होगा उतना ज्यादा उसका फोर्स होगा और उतना ज्यादा ही उसका प्रेशर होगा जैसे जैसे आप अर्थ के सर्फेस से दूर जाते जाओगे, सपोज आप कहां पहुंच गए हो, अब आप यहां पहुंच गए हो, तो इस point पे लगने वाला जो atmospheric pressure है, वो कैसा होगा, कम होगा, इसके comparison में, C-level के comparison में, इस point पे आप पर जो atmospheric pressure लगेगा, वो कम होगा, क्यों कम होगा, क्योंकि अब आप खुदी वजन इतना साथ फोर्ट इतना साथा प्रेशर लेकिन अगर आप कहा हो यहां हो अपर उठाए हो तो इस पॉइंट पे केवल इतनी एयर है आपके उपर तो एयर कम हो गई है उसका amount कम हो गया इसका मतलब क्या वजन कम हो गया वजन कम हो गया मतलब क्या force कम हो गया और अगर force कम हो गया सक मतलब क्या की pressure कम हो गया इसी रिख लेवर्ट के surface पर at sea level atmospheric pressure will be maximum क्योंकि इस point के उपर बहुत सारी air होती है लेकिन जैसे जैसे हम earth surface के उपर उठते जाएंगे atmosphere में जाते जाएंगे pressure कम होने वाला है तो सीडी सी बात है जब हम अच्छा अगर मैं आपको एक्जाम्पल से पूछू कि आप कहां खड़े हो surface पे खड़े हो अर्थ के surface पे sea level पे और आपका जो दोस्त है वो क्या कर रहा है अभी आत्रीं और रहा है तो atmospheric pressure जादा किस पर लगने वाला है आपका जवाब वनाची है कि मैं हम पे एट्मोस्वेरिक प्रेशर जादा लगेगा क्यूं क्योंकि हमारा जो दोस्त है वह earth surface के ऊपर जा चुका है वह earth के atmosphere में जाँ चुका है और Earth के atmosphere में जाने पर क्या होगा atmospheric pressure कम हो जाएगा आपका दोस्ट सपोस कहां उड़ रहा है आपका दोस्थ है यहां है यह aeroplane है ना तो इस aeroplane में आपका दोस्त बैठा हुआ है आप यहां हूँ तो क्योंकि आपके ऊपर इतनी सारी एर है तो प्रेशर इस एर का जादा लगेगा लेकिन अगर मैं आपके दोस्त की बाप बताऊं तो आपके दोस्त के ओपर बस इतनी एर है एर कम हो गई है तो उसका वजन कम हो गया, फोर्स कम हो गया, प्रेशर कम हो गया अब कभी भी आप ये चीज नहीं बोलेंगे, ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं, आगे क्या है कि this is because, this is because the column of air above us is tallest at the sea level sea level पर आने कि earth की surface पर, sea level पर हम बोलते हैं कि हमारे उपर, air का जो column है वो क्या होता है, सबसे tallest होता है, यहां कि सबसे लंबा होता है column मतलब क्या, जैसे कि मैं आपको समझा है ये, कि अगर आप sea level पर खड़े हो तो यहां से लेकर के यहां तक, देखो, earth का जो पूरा column है, वो कैसा है, सबसे लंबा है आपका दोस्त, aeroplane में है, तो aeroplane के point पर अगर हम देखेंगे, तो air का जो column होगा, वो कैसा होगा, छोटा होगा ये column देखो, air का, जाधा है ना, और ये column देखो, छोटा है ना, air का, इसलिए चलिए, आगे बढ़ जाते हैं, आगे हमसे क्या बुला जा रहा है कि the atmospheric pressure on the surface of earth at the sea level is 101.3 kilopascals which is equivalent to the weight of 10 elephants pressing on each square meter area अब ये तो हमें चान में आगा कि maximum होता है atmospheric pressure sea surface पे at the sea level, लेकिन कितना होता है, तो 101.3 kilopascals जो कि किस के बराबर होता है, दस हातियों के वजन के बराबर होता है जो कि क्या कर रहे है, square meter, each square meter area को क्या कर रहे है प्रेस कर रहे है, आई बात समझ में, तो आप बोल सकते हो कि अर्थ के हर एक square meter area पे, जैसे कि ये क्या है आपकी अर्थ है तो इस अर्थ के हर एक square, हर एक square meter area में हर एक square meter area में कितना pressure लगने वाला है तो आप बोल सकते हो कि 101.3 kilopascals लगने वाला है ये किस के बराबर है, ये बराबर है अपने 10 elephants के वजन के ठीक है ना, weight के तो इसका मतलब क्या, कि अगर आप हम कहां खड़े है हम इसी square meter वाले area में खड़े है सपोस हम यहाँ पे खड़े है तो हम पे भी कितना atmospheric pressure लगने वाला है 10 हातियों के वजन के बराबर लगने वाला है याने की 101.3 kPa प्रेशर लगने वाला है आई बात समझ में तो कुल मिलाकर के atmospheric pressure क्या होता है और इसको हम measure कैसे करते हैं इसका जो magnitude है वो हमें समझ में आ गया है maximum कहां होता है earth की surface पर at the sea level जैसे जैसे आप earth की surface की ऊपर उठोगे atmosphere के you know earth के atmosphere में जाओगे वैसे वैसे pressure क्या होगा कम होता जाएगा क्यों होता जाएगा क्योंकि earth के surface पर at the earth surface sea level air का जो column होता है वो कैसा होता है tallest होता है याने की surface पर अगर आप surface पर खड़े हो तो इस point से लेकर के ऊपर तक आपकी जो ऊपर है न वो air बहुत सारी है तो बहुत सारी air का बहुत ज़्यादा वजन force और pressure में बहुत ज़्यादा होगा फिर इसके बाद में कि earth के हर square meter area पे atmospheric pressure कितना लगने वाला है 101.3 kilo pascal लगने वाला है जो कि 10 हाथियों के वजन के बराबर होता है हम कहां खाड़े है earth surface पे ही खाड़े है इस one square meter area में ही खाड़े है तो हम पे लगने वाला जो atmospheric pressure है वो भी कितना होगा 10 हाथियों के वजन के बराबर होगा यानि कि 101.3 kilo pascal ही होगा पहली में ना को बताता है जो atmospheric pressure है यह जो atmospheric pressure है न लिए आगे बढ़ जाते है as we go up in the atmosphere from the surface of earth the atmospheric pressure goes on decreasing जैसे जैसे हम you know earth के surface के कहां जाएंगे as we go up in the atmosphere यानि कि हम earth के surface से जैसे जैसे atmosphere की तरफ जो है ना जाएंगे atmospheric pressure क्या होने वाला है decrease ही होने वाला है this is because as we go up in the atmosphere the weight of air above us goes on decreasing जैसे जैसे हम अर्थ के surface के ऊपर उठेंगे और atmosphere में जोना ट्राइबल करेंगे वैसे वैसे हमारे उपर की जो air होगी वो कॉलम क्या हो जाएगा छोटा हो जाएगा यानि की जैसे जैसे हम earth surface के ऊपर उठेंगे atmosphere में जाएंगे तो उस point पे आख करके हमारे उपर की जो air है वो क्या होती जाएगी? कम होती जाएगी, कम होती जाएगी, कम होती जाएगी. Air कम होगे, उसका वजन कम होगे, वजन कम होगे तर फोर्स कम होगे, तर फोर्स कम होगे तर मतलब क्या? प्रेशर कम हो जाएगा. So, this is because as we go up in the atmosphere, the weight of air above us goes on decreasing you do which the pressure also goes on decreasing so the atmospheric pressure on the top of a high mountain will be much less than at its base ham kya karayik pahaadu chadra hai hai chik hai aap kaha ho aap ho suppose pahaadu ke bottom me us ke base me aur aapka doos kaha hai pahaadu ke bilkul top par hai mapo kya bory ho aapko earth surface at the surface of the earth at sea level आपको pressure maximum मिलने वाला है अगर मैं इसका पूरा diagram बनाओ तो देखो ऐसा बनेगा यह क्या है आपकी earth का surface हो गया यहाँ पे आप खड़े हुए हो और इसी earth के surface पे क्या है mountain बना हुआ है यह आपका earth surface है इस earth surface पे आप खड़े हुए हो और इसी earth surface पे क्या है mountain है और इस mountain के ऊपर कौन खड़ा है आपका दोस्त खड़ा है मतलब mountain के बिलकुल top पे खड़ा हुआ है तो आपका जो दोस्त है वो अर्थ के atmosphere से तो उपर उठ बना अर्थ का जो surface है उससे उपर उठ चुका है ना आप earth के surface पे खड़े थे और आपका दोस्त mountain यानि की पहाड के टॉप पे खड़ा था टॉप पे खड़े खड़े ने का मतलब क्या है कि आपका जो दोस्त है वो अर्थ के surface से क्या हो चुका है ऊपर उठ चुका है तो जाब वो अर्थ के surface से उपर उठ चुका रहेगा वह already कहां present होगा atmosphere में प्रजेंट होगा तो क्या होने वाला है यहां पे pressure कम लगने वाला है आपके दोस्त पर atmospheric pressure कम लगेगा और आप पर maximum लगेगा क्यों क्योंकि आपका दोस्त अर्थ के सर्फेस आपको जो दोस्त है वो अर्थ के सर्फेस से उपर जा चुका है उसके उपर जो अब लेयर उसके उपर आपके दोस्त के सर के उपर जो हवा है ना वो air कम हो में आपके ऊपर तो इतनी सारी एर लग रही है इतनी सारी है लेकिन आपके दोस्त के उपर क्या है एर कम है तो कम मतलब की वजन कम वजन कम फोर्स कम पोर्स कम बढ़ा प्रेशर कमि कि कम आई वाद समझ में चलो So, the atmospheric pressure on the top of a high mountain will be much less than at its base. Top mountain के, sorry, high mountain के top पे, जो atmospheric pressure होगा, वो कम होगा. किसके कम परेजन में? तो उसके base में जो pressure होने वाला है, उससे. उसके base पे तो maximum pressure होगा. ठीक है? चलिए, आगे बढ़ जाते हैं. Please note that though the SI unit of pressure is Pascal, but atmospheric pressure is usually measured in the unit of millimeters of mercury, जिसको हम mm of mercury बोलते हैं, for the sake of convenience in measuring it. जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा हुआ है कि pressure की जो ऐसा unit है, उसको हम क्या बोलते हैं? Pascal बोलते हैं, ठीक है? लेकिन जब हम बात करते हैं atmospheric pressure की, तो atmospheric pressure को measure करने के लिए, जैसे कि मैंने आखको बताया था, कि one square meter area पे, मैंलब अर्थ का जो one square meter area है, उसके atmospheric pressure कितना लग रहा है? atmospheric pressure लग रहा है 101.3 kilopascals. तो जब atmospheric pressure की बात आती है न, तो इस atmospheric pressure को हम kilopascal या pascal में measure नहीं करते हैं, उसके लिए अलग सी unit होती है, atmospheric pressure को express करने के लिए, नापने के लिए एक अलग सी unit होती है, जिसका नाम क्या होता है? mm of mercury, mm of mercury भी इसको हम बोलते है, mm of Hg, या mmHg, काई बार आपने देखा होगा, कि pressure जो है, उसको mmHg में जो है न, लिखा गया है, तो यह mmHg क्या है, तो basically unity होती है, atmospheric pressure को नापने के, उसको express करने की, pascals या kilo pascals में हम उसको measure नहीं करते हैं, बस किसके लिए? convenience के लिए, और कुछ special reason नहीं है, Thus, the common unit for expressing and measuring atmospheric pressure is mmHg, mmHg, the atmospheric pressure on the surface of the earth at the sea level is 760 mmHg, तो हमारे earth के surface पे atmospheric pressure कितना है, 760 mmHg, kilo pascals में इतना है, और mercury, mmHg में कितना है, 760 है, आई बच समझ में, तो ये दोनों ही क्या है, ये दोनों ही atmospheric pressures है, kilo pascal में और mmHg, कहां तो earth के surface भी लगने वाला है, clear है, चलिए, आगे बढ़ जाते हैं हम, अब आगे हमारे पास क्या है, अब ये जो हमारे पास experiment आया है, इस experiment का नाम क्या है, upside water cup experiment, इसमें हमें करना क्या है, हम लेंगे एक glass, glass कौन सा, plastic वाला, वो disposable वाला, और उस glass में हम भर देंगे पानी, पानी भरने के बाद वो जो glass है ना, उसके mouth को, उसके mouth को, हमें cardboard की sheet के साथ cover कर देंगे, तो हमने अपना जो पूरा setup है ना, वो ready कर लिया है, अब इसके बाद में, हमें setup को, पता क्या करने वाले हैं, उल्टा करने वाले हैं, याने कि हम अपने glass को upside down करने वाले हैं, कुछ इस तरीके से, तो सोच के देखो, logically, technically होना क्या चाहिए था, कि अगर आप ए glass ले रहे हो, उसमें पानी भर रहे हो, और उस glass के mouth को, अगर आप एक cardboard की sheet के साथ cover कर रहे हो, इसके बाद में, आपने glass को क्या करा है, उल्टा कर दिया है, तो उल्टा करने के बाद में, होगा क्या, जो sheet है, वो नीचे गिर जाएगी, और glass के अंदर जो पानी है, वो भी नीचे गिर जाएगा, ना वो पानी जमीन पे आया, वो बहा नहीं, तो आखिल, ये ऐसी चीज क्यों हो रही है, कि हमने पूरे के पूरे entire setup को upside down कर दिया, उल्टा कर दिया, उल्टा करने के बावजूद, जो cardboard की sheet है, वो अपनी जगह से नहीं हिला, ग्लास के अंदर का जो पानी है, वो अपनी ज हो आप, ये कौन है भई, ये हो आप, ठीक है, और इसके बाद में आपकी दोस्त है, एक friend है आपका ये वाला, ठीक है ना, चलो इस friend का हम नाम भी रख देते हैं, इसका नाम हमें रख दिया क्या चिंटू, क्या नाम रख दिया है, हमने इसका चिंटू, और दूसरा friend है अब ये चिंटू और पिंटू कर क्या रहा है, आपको जो अना धक्का दे रहा है, धक्का मतलब कि पुश, और पुश क्या होता है, एक force होता है, चिंटू दे रहा है, आपको कुछ इस direction में धक्का, यानि कि इस direction में चिंटू क्या कर रहा है, आपके उपर force लगा रहा है, और इन forces का जो direction है वो कैसा है opposite है direction तो opposite है force का लेकिन magnitude कैसा है वराबर वराबर है यानि कि चिंटू और पिंटू दोनों ही आपके उपर same amount का force लगा रहे हैं लेकिन फरक क्या है फरक है दोनों ही forces के direction में अब हम सबको पते हैं कि जब भी force लगता है तो pressure जहना अपने आप आ जाता है तो जब चिंटू और पिंटू आपके उपर force लगाएंगे धक्का देंगे आपको तो आपके उपर pressure लगने वाला है कि नहीं लगने वाला है तो आप बोल सकते हो कि आप पे यहाँ पे भी pressure लगेगा इस direction में भी लगेगा और इस direction में भी आप पे pressure लगने वाला है अब जब मैंने बोला कि दोनों ही दोस्त आपके दोनों क्या कर रहे हैं आपके उपर फोर्स लगा रहे हैं और इस फोर्स के करण क्या हो रहा है प्रेशर आपके उपर पड़ रहा है इन फोर्स की खास बात क्या है कि इनका मैगनिटूड बराबर बराबर है लेकिन से भी same magnitude का same value का तो क्या आप अपनी जगह से डिस्प्लेस हो पाओगे नहीं हो पाओगे है ना तो I hope यह वाला example बहुत ही basic example है जो मैंने आपको दिया है यह सब को समझ में आया होगा कि आप बीच में आप अपनी जगह से बिल्कुल भी डिस्प्लेस नहीं हो पा रहे हो क्यों क्योंकि एक प्रेशर आ रहा है यहां से और दूसरा आ रहा है यहां से तो आप अपनी जगह पे बस ऐसे खड़े हुए हो यह समझ में आया अब आजाओ अपने इस एक्सपेरिमेंट के उपर कि हमने जब अपने पूरे सेट अप को क्या कर दिया था उल्टा कर दिया था तो फिर आखिर क्यों कि जो काड़बोर्ड की शीट है यह अपनी जगह से हिली ने ना यह हिली ना ग्लास के अंदर का जो पानी है वो ग्लास के बाहर आया वह है क्यों कि देखो ग्लास के अंदर क्या भराए था पानी भरा गगए फानी का च्या करेगा अपनी तरफ खीचने की कोशिश करेगी गलास और उसको अपनी तरफ की tyre तरफ करेगी तो जाहिर है अगर force आ रहा है इसका मतलब क्या कि pressure भी आने वाला है तो कुल मिलाकर के glass के अंदर का जो पानी है वो पानी cardboard की sheet के उपर एक pressure exert कर रहा है आई बात समझ में glass के अंदर जो पानी है वो हमारी cardboard sheet के उपर एक pressure exert कर रहा है वो भी कहा नीचर की तरफ downwards direction में क्यों क्य खीच रही है अपनी तरफ तो पानी का जो वजल होगा वो एक force की तरह काम करेगा यह force कहां लगेगा downwards direction में और इसी downwards direction में force होने के कारण pressure तो वा रहा है लेकिन प्रेशर भी कहां लगेगा नीचे की तरफ भी लगेगा तो पानी क्या कर रहा है और हमारा जो हाथ वगेड़ा यह कहां होता है अर्थ के atmosphere में होता है और अर्थ के atmosphere में मैंना कुछ समझाया था अभी थोड़ी देर पहले कि अर्थ के atmosphere में आप कोई भी एक point ले लो उस point पे लगने वाला जो pressure है ना हरी direction में कैसा होता है बराबर होता है अब यह जो cardboard sheet है न pressure लगाने वाली है वो भी कहां वो भी हम बोल रहे हैं कि upwards direction में जैसे liquid के लिए हम बोलता है कि liquid जाना हर एक direction में pressure लगाता है वैसे ही जो हमारी air है ना वो भी हर एक direction में क्या लगाती है प्रेशर लगाती है तो यह जो पूरा experiment था यह हम atmosphere में ही कर रहे थे table पर रखके नहीं कर रहे थे आई बात समझ में तो यहां पर हम बोल रहे हैं कि जवारा cardboard है उसके उपर दो pressure लग रहे हैं एक प्रेशर कौन लगा रहा है ग्लास के अंदर का पानी और दूसरा प्रेशर कौन लगा रही है तो हमारे earth के atmosphere की air लगा रही है वो भी कहां उपर की तरफ upwards direction में तो जो condition आपकी थी ना आप बीच में फसे हुए थे आपका sandwich बन गया था similarly यही condition किसकी बनी हुई है अभी cardboard की sheet की बनी हुई है कि उसके उपर दो pressure लग रहे हैं और यह जो upward pressure है जो की air लगा रही है यह pressure काफी है पानी के द्वारा लगाया गया pressure को balance करने के लिए जैसे कि चिं पानी का तो air का जो pressure है वो इतना sufficient है कि वो पाने की pressure को क्या कर सके balance कर सके तो जैसे आप नहीं हिल पा रहे थे वैसी cardboard की sheet नहीं हिल पाएगी क्योंकि उसके ओपर दो pressure लग रहे हैं दोनों same amount के हैं और दोनों opposite direction में तो बिचारी जो cardboard की sheet है ना वो ऐसे जंग के खड़ी रह है अब क्या करो अब जो है ना जो कि मैंना कूप जैसे पताया थाना मैंना को कि आपको disposable वो लेना है glass लेना है प्लास्टिक वाला क्यूंकि मैं चाहती हूं कि अब आप इस glass की जो डीवार है ना उस पर आप 2-3 छेद कर दो इन गड़ों से होने क्या वाला है इन होल से होने और जी जो ग्लास में जगा बनी है इस स्पेस को occupy कौन करेगा तो हमारी atmospheric air ही occupy कर लेगी ठीक है तो ग्लास के अंदर जो भी पानी के बाहर जाने से पानी के बाहर जाने से जो भी जगा बनी थी उस स्पेस को occupy कर लिया किसने अब हमारी atmospheric air ने तो अब आपके ग्लास के अंदर air तो है ही मतलब ग्लास के अंदर पानी तो था ही और अब साथ में कौन आ गई है एयर भी आ गई है यानि कि अब ये जो कार्डबोर्ट शीट है ना अब इसकी बैंड बजने वाली क्यों बजने वाली है क्योंकि अब इसके उपर प्रेशर लगाने के लिए अभी हम ग्लास के अंदर की रिस्पेक्ट में देख रहे हैं अब ग्लास के अंदर से इस कार्डबोर्ट शीट के उपर दो लोग प्रेशर लगाने वाले हैं एक तो पानी और दूस्ट्री कौन हमारी एट्मोसफेरिक एयर तो जो पानी है वो भी प्रेशर लगाएगी कार्डबोर्ट के उपर प्रेशर लगाने वाली है कहां डाउनवर्ट डारेक्शन में ही ऐसा नहीं है कि अब कार्डबोर्ट शीट के उपर जो उपर की तरफ प्रेशर लग रहा था एयर फ्रेशर वो नहीं लग रहा है वो तो अभी भी लग रहा है लेकिन अब क्योंकि हमारे ग्लास में ए तरफ प्रेशर जादा लग रहा है उपर की तरफ प्रेशर कम लग रहा है तो अल्टीमेटली जो कार्टबोर्ट की शीड है यह नीचे आ जाएगी और ग्लास के अंदर का जो पानी है वो भी पूरा का पूरा बाहर आ जाएगा तो इसे हम कहते हैं क्या अपसाइड वाटर थे दो एक्स्पेरिमेंट तो ऐसा नहीं है कि आयर जो हैना सिर्फ और सिर्फ हमेशा नीचे की तरफ ही जो हैना नहीं एयर हम होने हैं कि उपर की तरफ भी प्रेशर लगाती है यह बड़िए जो हैना एक्जामपल मैंने आपको इसका दे दिया है कि initially हमारा जो setup है वो बिगड क्यों नहीं रहा था पानी बह क्यों नहीं रहा था cardboard की sheet के उपर अंदर से glass के अंदर से पानी pressure लगा रहा था नीचे की तरफ और glass के बाहर से air उपर की तरफ force pressure लगा रही थी जिसके कारेंट जो cardboard की sheet है वो अपने एक proper position पे जमी हुई थी लेकिन जब हमने जो हमारे पास glass था उसकी दिवारों पे हमने कुछ छेद करें और छेद पानी का पूरा का पूरा बहार आ गया पूरा नहीं थोड़ा बहार आ गया तो अब जो जगा बनी थी glass के अंदर उस के ऊपर प्रेशर लगा रही है उपर की तरफ लेकिन इस situation में downwards direction में लगने वाले pressure से जिसके कारेंet ultimately जो जादा होगा चलेगी उसकी अगर downward direction में लगने वाला pressure जादा है तो ultimately जो cardboard की शीट है वो नीचे ही आएगी अगर किसी दिन चिंटू ने जादा pressure लगा दिया तो आप धक्का खा करके पेंटू की तरह ही जाओगे न तो similarly जब downwards direction में लगने वाला pressure बड़ा हो जाएगा upward direction में लगने वाले pressure से तो cardboard की sheet जो है वो नीचे आ जाएगे और पूरा का पूरा पानी बाहरा आ जाएगा clear है? चलिए I hope यह वाला experiment सबको समझ में आया होगा इसे हम कहते हैं क्या upside water cup experiment चलिए अब हम आ जाते हैं आगे आगे हमारे पास क्या है? एक और experiment है यह experiment करने क्या वाला है to show existence of large atmospheric pressure around us एक बात बताओ मैंने आपको अभी अभी तुड़ी दिर पहले समझाया था कि हमारे earth के surface पर हर एक square meter area में 101.3 kilo pascal atmospheric pressure लगता है यह अगर mmg में देखें तो earth के surface में earth के surface में हर एक meter square area में 760 mmHg atmospheric pressure लगता है और मैंना को यह भी बताया था कि यह जो atmospheric pressure है यह सिफ earth के surface में नहीं लगता है earth के surface पर present हर एक चीज़ पर यही atmospheric pressure लगता है यानि कि हमारी body पे भी 101.3 kilo pascal atmospheric pressure लग रहा है 760 mmHg pressure लग रहा है लेकिन फिर भी इतने बड़े से pressure को हम realize क्यों नहीं कर पा रहे हैं इस बड़े से pressure का हम पे कोई असर क्यों नहीं दिखाई दिखाई दे रहा है इतने से इतने सारे उनों बड़े pressure के कारण हमें तो जो है न क्रश हो जाना चाही था in fact हमने ये statement पड़ा भी था कि ये जो pressure होता है न ये किस के बराबर होता है देखो यहां पर क्या लिखा गया था ये जो pressure है ये बराबर होता है दस हातियों के वजन के बराबर है न कहां गई वो वाली लाइन वो मुझे दिख नहीं रही है तो हमने ये चीज़ पड़ी हुई है कि देखो एट्मॉस्फेरिक प्रेशर जो है ऑन दी सर्फिस ऑफ द अर्थ कितना है इतना है विच इक्विवलेंट तो लवेट औफ टेन इलीफेंट प्रेसिंग और इच स्क्वेर मीटर एरिया तो अगर हमारी बॉड़ी पर दस हातियों के वजन के बराबर प्रेशर लग रहा है तो आखिर ये प्रेशर हमें फील क्यों नहीं होता है यह बहुत ही बड़ा सा क्वेश्चन मार्क है और इस क्वेश्चन मार्क को हम आज के इसी सेशन में मिटाएंगे कैसे मिटाएंगे इस एक्सपेरिमेंट को पढ़ लो पहले इसके बार में मैं आपको समझाती हूं तो बेसिकली यह जो मारे पाइस एक्सपेरिमेंट आया है यह हमें यही समझाने की कोशिश कर रहा है कि हमारे आसपास जो बड़ा सा atmospheric pressure है ना इसका significance क्या है इसकी value क्या है तो इस experiment को पढ़ने के पहले सबसे पहले आपको sphere और hemisphere की होड़ी सी knowledge होनी चाहिए sphere क्या होता है basically circle आप सभी को पता होगा तो circle का जो 3D structure होता है उसी को हम बोलता है sphere sphere को समझने के लिए आप एक plastic की hollow या खोकली ball ले लो जिससे कि आप उन्हों cricket खेलते हो तो वो जो आपकी cricket ball होगी plastic वाली वो क्या है exactly एक sphere ही है circle का जो 3D structure है उसी को हम क्या बोलते है sphere बोलते हैं अब आपकी जो hollow ball आई है plastic की वो क्या हो गई है एक sphere हो गई है तो suppose यहां पर मैंने क्या बनाया है एक sphere बना दिया है अब इस sphere को मैंने क्या करा है दो equal भागों में डिवाइट कर दिया है दो equal भागों मैंने इसको बांट दिया है तो हर एक भाग को अब मैं पता ही क्या बोलूंगी ही अब मैं बोलूंगी हैंवी स्वेर क्या बोलूंगी हैं मीच्वेर क्यों बोलूंगी क्यों हैं क्यों बोल रहूं है मी स्वेर क्योंकि देखो आपके पास एक Complete स्वेर था उसको को आपने 2 equal भागों में डिवाइट कर दिया है है तो आपने एक बड़े से sphere को two equal parts में divide कर दिया है याने कि आपके पास अब आधा आधा sphere आगया है तो इस आधे-ाधे sphere को हम क्या बोलते हैं hemispheres बोलते हैं यह हो गया एक hemisphere और यह हो गया आपका दूसरा hemispheres क्या को समझ में आया sphere का अगर structure आपको समझना है तो आप अपने घर में जो आपकी normal plastic की खोकली बॉल होती है आप उसको देखो वही है क्या एक स्वियर होलो स्वियर है खोकला स्वियर है उसको जब आप two equal parts में डिवाइट करते हैं तो आपके पास जाता है एक complete स्वियर बन जाता है ठीक है चलो अब हम बात करते हैं experiment की मैघ डी बोग एक्सपरिमेंट एक्सपरिमेंट का नाम भी तो होना चीना क्या नाम है तो मैघ डी बोग है मिस्वियर एक्सपरिमेंट है तो शो किसके लिए हम कर रहे हैं तो शो लाज एट्मॉस्फेरिक प्रेशर को बताने के लिए समझाने के लिए सिछाने के लिए हम करने वाले है या हम पढ़ने वाले हैं मैघ डी बोग है मिस्वियर एक्सपरिमेंट इसमें हुआ क्या चैनि अब सबसे पहले जब भी आक रहे चैनिकर चैनि स्ब्रह को डायमीटर इच याने कि आपको क्या करना है दो कॉपर के बने हुए हैमिस्वेयर लेने हैं ठीक ना कॉपर के बने हुए आपको क्या करने हैं अगर मैं हैमिस्वेयर बनाओ तो कुछ ऐसा बनेगा ना आपको दो कॉपर के बने हुए यह तो हैमिस्वेयर नहीं बने कुछ अल ठीक है तो मैग टी बर्फ हैमिस्फेर एक्सपरीमेंट को परफॉर्म करने के लिए हमज क्या अपना प्रिपयर कर रहे हैं हम ने दो हैमिसफेर इस लिए हैं ए और विए दोनों किसे बने हैं कॉपर के बने हैं और दोनों गई जो डाइमीटर है है कुछ इस तरीके से चलिए अब इसके बाद में आगे बढ़ जाते हैं वान आप दे हैमिस्फेयर हैस और साइड टूब विच कैन बी कनेक्टेड टूब वेक्यूम पंप और इनमें से आप बोल सकते हो कि एक जो हैमिस्फेयर है इसमें क्या करेक्टेड है एक ट्यूब भी कनेक्टेड है साइट यूब जिससे हम क्या कर सकते हैं एक वैक्यूम पंप को कनेक्ट कर सकते हैं चीक है नाव टू हैमिस्फेयर्स और टाइट फिटिंग एंड बिकम एयर टाइट वेन जॉइन टोगेदर जो आपकी एयर टाइट बरतन आते ना टपर वेर वाले कि उसके के टाइट बिक हो का जाते हैं कि एयर टाइट हो जाते हैं कि इन दोनों ही कोपर की हैमिस्फेयर्स को जॉइन करने पर वğ inac इसमें या आप बोल सकते हो कि इसमें जरा भी जो है ना बाहर की एर अंदर नहीं जा पाएगी चलिए कि वेंड एयर इस प्रेजेंट इंसाइड जॉइन हेमिस्फेयर दे यह सेमिस्फेयर जाना बना देते हैं ओन। इन दोनों ही हैमिस्फेयर को फिर से हम पकळर करके की कोशिश करते हैं और इनको अला करने की कोशिश करते हैं। ये समझ में आ रहा है ना आपको कि आपने करना क्या है कॉपर के बने हुए हैं दोनों का डामेटर है वो कितना है 51-51 सेंटीमीटर है जाए दोनों आपस में जोइन होते हैं तो ये एयर टाइट स्फेर जो है ना बना लेते हैं यानि कि उस स्फेर में अब बिल्कुल भी जो ह बाहर से अंदर नहीं जाती है तो जब हम दो हैमिस्फेर को जॉइन करते हैं उनको कंबाइन करते हैं तो वो एयर टाइट स्फेर बना लेते हैं इसके बार में यह जो हमने दो हुक्स बनाए हैं दोनों ही हुक्स में हम क्या करते हैं फोर्स लगा करके इन दोनों ही के बीच में क्या present हो के प्सेर को जॉइन किया है तो एक स्वियर बन गया उस स्वियर के अंदर क्या है एर है फिर वो स्वियर के दोनों भी हमिस्फिर को हम जब फिड़ से फल्स लगा करके अला करने की कोशिश करते हैं तो वो आसानी से एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं कि उनके अंदर क्या भरी हुई थी स्वेर के अंदर क्या भरी हुई थी एयर भरी हुई थी अब आप बोलोगे कि मैं एयर के भरे होने से क्या होता है अभी समझाती हूं में डाइग्राम से यह देखो यहां पर हुआ क्या कि कहां गया कि यह था क्या आपका एक कंप्रीट स्फेर उसके अंदर हवा भरी हुई थी अब आप खुद बताओ मैंना कुछ सेशन की स्टार्टिंग में बता दिया था कि बलून में जब हम एयर फिल करते हैं बलून के अंदर जब हम एयर डालते हैं तो बलून जो है ना वो फूल क्यों के साथ लगाएंगे एक फोर्स इस फोर्स के करण हम बोते हैं कि प्रेशर लग जाएगा किसके उपर बलून की दीवार के उपर अब बलून की दीवार कैसी है तो इस प्रेशर के कारण जो बलून की दीवार है वो क्या हो जाएगी स्ट्रेच हो जाएगी और जो मारा है अभी तो एयर क्या करती है एयर जिस भी कंटेनर में रहती है उस कंटेनर की दीवार के उपर क्या करती है प्रेशर एक्जर्ट करती है तो देखो ना इस हैमिस्वेर को दो कॉपर की हैमिस्वेर को जोइन करने के बार में जो स्वेर बना है उस स्वेर के अंदर क्या थी एर क्या कर रही है, स्फेयर की दीवारों की ऊपर क्या कर रही है, प्रेशर लगा रही है, ये प्रेशर कहां है, बाहर की तरफ है, अगर ये हैमिस्फेयर, कौपर का ना बना होता, या एक पूरज हमारे पास स्फेयर है, ये कौपर का ना बना होता, इसकी जगा पे बलून का बन कर लगारही है यह फ्रोबर्टी की किस भी कंटेनर में रहेगी उस कंटेनर की दीवारों के उपर प्रेशाइट बार की तरफ तो इञएड़िमति का पर कि भी सोडीन करने के बाद यह स्वेर बनां है उस सुझे की अंदर जो एयर जै चाहरी है स्फेयर की दिवारों के उपर pressure लगा रहे, वो भी कहाँ? बाहर की तरफ, अब एक बात बताओ, मैं वो बताया है न, कि air क्या करती है? हर एक direction में pressure लगाती है, ये कहानी किसी थी? ये कहानी थी उस air की, जोकी sphere के अंदर है, अब हम बात करेंगे उस air की जो कि कहा है स्फेयर के बाहर है स्फेयर के बाहर जो एर होगी न वो भी स्फेयर के उपर क्या लगाएगी प्रेशर लगाएगी लेकिन आप बोल सकते हो कि अंदर की तरफ अंदर वाली एर बाहर की तरफ प्रेशर लगा रही है बाहर वाली एर अंदर की तरफ प्रेशर लग सभाइस कुझां ये नहीं होने वाला क्योंनि होने वाला क्यों कि आपका सफेर सोगा दब जाए लेकिन वह नहीं दब रहा है क्योंकि stha के अंदर जो एयर है वो भी क्या कर रही है pressure लगा रही है तो अंदर वाला pressure air रहा है दो स सफेयर को टोड़ा सा फॉर्स लगा करके तो दोनों ही हेमिस्फेยर जो हैं, बहुत ही असानी से अलग-अलग होने वाले हैं, exactly यही चीज़ देखो, यहाँ पे बोली गई है, कि when air is present inside the joint hemispheres, they can be easily separated by pulling with a small force, this is because the air present inside the joint hemispheres also exerts its pressure, तो अंदर वाली air का जो pressure होगा न, वो बाहर वाली air pressure को क्या करेगा, balance करेगा, उसको oppose करने की कोशिश करेगा, जिसके कारण, दोनों ही hemispheres, small force लगा करके, उनको हम एक दूसरे से अलग कर सकते हैं, separate कर सकते हैं, अब इस experiment में, थोड़ा सा हम आगे बढ़ जाते हैं, आगे कैसे बढ़ रहे हैं? In order to perform the experiment, the two hemispheres are joined together, and air is removed completely from the space between them, by using a vacuum pump, अगर आपको याद हो, तो इस experiment को start करने के पहले, मैंने आपको बताया था, कि जो हम दोनों ही, वो ले राए हना hemispheres, तो देखो यहाँ पर लिखा गया था, कि one of the hemispheres, also has also a side tube, which can be connected to a vacuum pump, यैनि कि दोनों ही hemispheres में से, एक hemisphere के पास क्या है side tube है जिसमें कि हम क्या कर सकते हैं vacuum pump को connect कर सकते हैं क्या significance है इस side tube का और vacuum pump का कि अब इस experiment के second part में जब हम दोनों hemispheres को join करेंगे ना, join करने के बाद उनके बीच की जो air filled है उस air को अब हमें बाहर निकालना है, experiment के first part में हमने hemisphere के बीच में जो air भरी हुई थी, उसको हमने disturb नहीं किया था, लेकिन अब इस experiment को बहतर तरीकी से समझने के लिए ये समझने के लिए कि atmospheric pressure का significance क्या है, उसकी value क्या है, उसकी importance क्या है इस तीज को समझने के लिए, अब दो hemispheres को join करने के बाद जो एक complete hemisphere बनेगा उस complete hemisphere के अंदर जो air होगी ना, उसे हमें बहार निकालना पड़ेगा, ठीक है, तो इसलिए हम क्या करेंगी, उसको vacuum pump से खीच लेंगे, when all the air is removed from inside the two hemispheres, और when vacuum is created inside the hemisphere, then the two hemispheres cannot be separated even by pulling with a large force, अब क्या हुआ, दोनों ही hemispheres के बीच में से, याने कि जो उनके joining से, जो एक complete sphere बना है, उस complete sphere में से हमने पूरी की पूरी क्या करी है, air निकाल दी है, याने कि यहाँ पर क्या हो गया है, एक vacuum हमने generate कर दिया है, एक vacuum हमने बना दिया है कहा, sphere के अंदर, अब इस case में, जब हम दोनों ही hemispheres को कीचने की separate करने की कोशिश करेंगे न, तो नहीं होने वाले हैं यह separate, क्यों नहीं होने वाले हैं, क्योंकि अब इस sphere के ऊपर सिर्फ और सिर्फ कौन सा air pressure लगने वाला है, बाहर वाला air pressure लगेगा, sphere के बाहर जो air होगी न, बाहर वाली एर इस स्वेर के ऊपर प्रेशर लगाएगी कहा प्रेशर लगाएगी तो अंदर की तरफ लगाएगी इस वाले केस में क्या हो रहा था कि स्वेर के अंदर तो खुदी एर थी जो कि खुद भी क्या कर रही थी प्रेशर लगा रही थी कहां बाहर की तरफ स्वेर की दीवारों स्वेर की जो वाल है ना उसकी ऊपर बाहर की तरफ प्रेशर लगा रही थी लेकिन अब इस केस में ऐसा नहीं होगा क्योंकि अंदर तो एर ही नहीं अंदर तो हमने अब वेक्यूम बना दिया है अब इस वेर की ऊपर सिर्फ और सिर्फ जो स्वेर के बाहर वाली एर है सिर्फ वही प्रेशर लगाएगी जिसे हम क्या बोलते हैं एट्मॉस्फिरिक प्रेशर कहते हैं और यह एट्मॉस्फिरिक प्रेशर कितना होता है बई 760 mmHg कहां अर्थ के सर्फेस पर एड़ सी लेवल तो कुल मिलाकर कि हमी यही दो देखना था ना कि एट्मॉस्फिरिक प्रेशर का सिगनिफिकेंस क्या है उसकी वैलिओ क्या है तो देखो ना इसकी वैलिओ कि अब जो है दोनों ही हमिस्फेर्स जुड़े हुए हैं इनको हम अलग करने की कोशिश कर रहा है लेकिन हमारे फोस्ट लगाने के कारण कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि एट्मॉस्फेरिक प्रेशर इतना भारी हो रहा है एट्मॉस्फेरिक प्रेशर इतना जाधा पड़ रहा है दोनों ही hemispheres के उपर कि वो hemispheres बचारे डर के मारे स्वेयर बना करके बैठे हुए है उनको हम बोल भी रहे कि हटो एक दूसरे के साथ फिर भी वो हट नहीं रहे है आई बाद समझ में देखो यहां पर क्या बोला गया है next point कि when all the air is removed from inside the hemispheres or when the vacuum is created inside the hemispheres then the two hemispheres cannot be separated even by pulling with a large force this is due to the fact that since there is no air inside the unopposed atmospheric pressure acting over the whole surface of the hemispheres from the outside presses them very very hard and does not allow them to be separated तो इसकoit है यानि की आप सिरी सी बाद है जो हमारे पास स्वेयर है है न हमारे पास यह बोल सकते हो हमारे पास जो दो हैmIch क्या बना रहे स्वेयर हैं उन dwonno कर रह रही घैसे कि मैं आपको ने पहले बताया लेकिन अब जब hemen air हटाई दी है स्वेर के अंदर की तो आप उस स्वेर के ऊपर जो atmospheric pressure लग रहा है यानि God hotel वाली air जो प्रेशर लगा रही है उसको हम क्या बोल रहे हैm atmospheric pressure बोल रहे हैं तो बाहर वाली एयर का pressure यानि कि जो atmospheric pressure है अब वो कैसा हो गया है and upload हो गया है अइबाद समझ में the अनफ़ूज warfare क्रैशचर कहा लग रहा है Hammand Harry surface यह वाला और यह वाला तो कह वल यहाँ पे एंटायर वे पर सिर्फेस्च लंए नहीं दोनों ही atmospheric pressure है ना ये दोनों ही hemispheres को बहुत ही hardly जो है press कर रहा है इतने hardly कर रहा है कि does not allow them to be separated और हम force लगाकर कि खिचने की भी कोशिश कर रहे हैं उनको तो भी वो उने अलग नहीं होने दे रहा है the effect of atmospheric pressure on the evacuated hemispheres was so great that even two teams of eight horses each pulling in opposite directions could not separate them separate the two hemispheres याने कि यहां पर हुआ क्या कि you atmospheric pressure है ना ये atmospheric pressure दोनों ही hemi spheres के entire surface पे लग रहा है कुछ इस तरीके से और ये atmospheric pressure याने कि बाहरवाली air का जो pressure है उसी को हम क्या बोल रहे है atmospheric pressure बोल रहे है तो ये atmospheric pressure कुछ इस तरीके सा लग रहा है एंटार सर्फेसों पे ऊफ बोदडी हैं मैस से क्या हो रहे हैं बहुत की हाड़ ब्रेस हो रहे हैं एक दूसरे की तरफ इतने ँप्रेस हो रहे हैं कि अगर हम दोनों ही हैमिस्पेर्स को होर्संससे बांध दे खुश्सिच भी कैसे यह रही suppose horse की एक team A और यह रही क्या दूसरी team B यहाँ पे भी आठ घोड़े हैं यहाँ पे भी आठ घोड़े हैं और जो दोनों teams के जो घोड़े हैं अगर वो opposite directions में क्या करेंगे दौनने की कोशिश करेंगे तो दोनों ही teams मिलके फिर भी hemisphere को अलग नहीं कर सकती हम तो बस क्या कर रहे थे अपने हाथों से hemisphere को पकड़के खीचने की कोशिश कर रहे थे दोनों hemisphere को लेकिन उससे तो कुछ हुआ नहीं हमने क्या करा दोनों ही hemisphere को आठ आठ घोड़ों की team से बांध दिया और उनको बोला कि अब team जाएगी A यहाँ team B जाएगी वहाँ लेकिन इन दोनों ही teams के opposite direction में move करने के बावजूद दोनों ही जो hemispheres है वो separate नहीं हुए क्यों नहीं हुए क्योंकि atmospheric pressure बहुत ज़्यादा लग रहा है यह जो पूरा Magdeburg experiment है यह हमें यह समझाने की कोशिश करता है कि atmospheric pressure बहुत जादा होता है उसका जो significance है वह बहुत बढ़ा होता है हम यह चीज रिलाइज नहीं करते हैं कि हमारे उपर भी जैना atmospheric pressure लग रहा है लेकिन फिर भी हम collapse नहीं हो रहा है फिर भी जो हैना हम दब नहीं रहा है क्यों नहीं अभी समझाओंगी वो भी थोड़ी देर बाद आगे है आई बात समझ में चलो फिर इसके बाद में this experiment with hemispheres with and horses was conducted by a German scientist called Otto von Gwirk in the town of Magdeburg in the year 1640. As soon as some air was reintroduced into the evacuated hemispheres, the hemispheres fell apart और जैसे ही दोनों hemispheres के बीच में हमने क्या करा है, sphere में हवा डाल दी है, air डाल दी है, फिर दोनों hemispheres क्या हो गाए, अलग-अलग हो गाए, वरना तो 8-8 गोडों की जो तो जो दो टीम से वो भी उनको separate नहीं कर पा रहीं थी. We have seen from the Magdeburg hemispheres experiment that the pressure exerted by the atmosphere on the earth and its object including us is very very large. So, an important question now arises in our mind that if the pressure due to atmosphere is so great, then why are we not crushed by it? अगर atmospheric pressure इतना जादा है कि दोनों ही hemispheres जो हैं, वो horses की team के, you know, उनके महनत से भी जो है अलग नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि उनके उपर atmospheric pressure लग रहा है. और अगर atmospheric pressure हम बोलते हैं कि अर्थ के हर एक चीज़ के उपर लगता है, वो काफी ज़्यादा लगता है, तो फिर next question यहीं आता है कि आखिर हम इस atmospheric pressure से crush क्यों नहीं हो रहे हैं? Why are we not getting crushed by atmospheric pressure? कैसे? तो चलो, अब हम देखते हैं. Our body has a liquid called blood. हमारी body में क्या होता है? एक liquid जिसके हम बोलते हैं, blood कहते हैं. Which flows through the blood vessels into each and every cell of our body. भई हमारे body के हर एक cell को क्या चाहिए होता है? ब्लड चाहिए होता है. ठीक है? तो सीधी सी बात है, हमारी पूरी body में blood flow होता है. कैसे flow होता है? तो हमारी body में blood vessels होती हैं. और इनी blood vessels में blood flow होता है. Our blood itself exerts a pressure called blood pressure, which is slightly greater than the atmospheric pressure. और हमारी blood vessels में flow होने वाला जो blood है, वो खुद blood क्या करता है? जिन vessels में वो flow हो रहा होता है, उन vessels के उपर वो pressure exert करता है. जिसे हम क्या होते हैं? blood pressure कहते हैं. आपने से कई बार जो है ना, आपके घर में अगर grand parents होंगे, या ममी पापा होंगे, तो आपने उनकों बोलते भी सुना होगा कि यार आज जो BP है ना, BP मतलब क्या blood pressure, वो low हो गया है. या BP हम बोल रहे हैं कि बढ़ गया है. अगर कुछ घर में tension वाली बात हो गई है, पापा को गुसा आ गया है, ममी को गुसा आ गई है, तो फिर वो बोलेंगी कि आज तो हमारा जो ना BP बढ़ गया. BP मतलब क्या? blood pressure बढ़ गया, यानि कि blood vessels के अंदर जो blood भह रहा है, उस blood में vessels के उपर कुछ जादा ही pressure लगा दिया. तो ये जो हमारी body में, blood vessels के अंदर blood flow हो रहा होता है, और ये जो blood pressure लगाता है, ये blood pressure कैसा होता है? slightly greater होता है than the atmospheric pressure. हमें यही तो जानना है कि आखिर इस atmospheric pressure से हम crush क्यों नहीं हो रहे हैं? ये अगर हम यहां खड़े हैं, अर्थ की surface पे, और अर्थ की surface पे हम पे क्या लग रहा है? atmospheric pressure लग रहा है, atmospheric pressure, AP, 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 AP मतलब क्या atmospheric pressure, तो आखिर इस atmospheric pressure के कारण हम दब क्यों नहीं रहे हैं? तो सीरी सी बात है, बता दिया गया हमको कि हमारी body में तो खुदी blood flow होता है, कहां blood vessels में, और ये blood क्या करता है? blood vessels के उपर pressure लगाता है, ब्लट pressure बोलते हैं, और ये जो BP है, ये बड़ा हो जाता है किस से? AP से, यानि कि हमारे atmospheric pressure से. Since the atmospheric pressure acting on our body from outside is balanced by the blood pressure acting from inside, we do not get crushed, यानि कि हमारी body के बाहर से जो हम, हमारे उपर atmospheric pressure लग रहा है, उसको balance करने के लिए कौन है? हमारी body का blood pressure है, जैसे कि आपर लिखा गया है, कि since the atmospheric pressure acting on our body from the outside is balanced, कौन balance कर रहा है? तो हमारे body का blood pressure acting from inside, we do not get crushed, इसलिए हम crush नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि बाहर की तरफ से लगने वाला pressure, अंदर की तरफ से लगने वाले pressure से क्या हो रहा है? balance हो रहा है, actually the atmospheric pressure is so finely balanced by our blood pressure, that we do not feel any discomfort, मतलब कि blood pressure और atmospheric pressure, दोनों ही इक दूशे को क्या कर रहे है, balance कर रहे हैं, और उनकी balancing भी इतनी smooth होती है, कि हम यह चीज जो हैना, realize ही नहीं करते हैं, कभी आपको ऐसा लगा है, कि हमारे blood vessels के अंदर जो blood हो रहा है, जो blood flow कर रहा है, वो blood क्या कर रहा है, atmospheric pressure को रोकने की कोशिश कर रहा है, नहीं होता, हमें कोई discomfort फील ही नहीं होता, हम इस चीज़ को realize ही नहीं करते हैं, we even do not feel the existence of atmospheric pressure at all, हम तो जो हैना, atmospheric pressure के existence को तक feel नहीं कर पाते हैं, अब क्या यहापे बोला जा रहा है, तो यह आपको समझ में आ गया, कि हम जो हैना, atmospheric pressure से crush क्यों नहीं हो पाते हैं, और कुछ ऐसे balance करेगा कि हमें realize भी नहीं होगा, हमें कोई भी discomfort फील नहीं होगा, चीक हैं, तो इसलिए हम crush नहीं होते हैं, अब यहापे क्या बोला जा रहा है, effects of low atmospheric pressure on our body, अब हम low atmospheric pressure का हमारी body पे क्या असर पड़ता है, वो हम देख रहे हैं, the atmospheric pressure is maximum on the surface of the earth, तो जैसे कि हम सबको पता है कि earth के surface में atmospheric pressure कैसा होता है, maximum होता है, when we go to high altitudes, say a high mountain, then the atmospheric pressure decreases, जैसे कि मैंने आपको पताया कि जैसे ही आप earth के surface से, earth surface से जैसे ही जहना आप उपर उठोगे और atmosphere में जाओगे, तो atmosphere में आगे जाते जाते जाते, यानि कि earth surface से दूर होते होते होते, आपके उपर जो atmospheric pressure लगने वाला है, वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, example मैंने आपको दिया था ना, कि आप खड़े हों यहाँ पे, earth के surface पे, और earth के surface पे क्या है, यह बड़ा सा mountain है, mountain के top पे, बिल्कुल height पे कौन खड़ा है, आपका दोस्ट खड़ा है, तो आपके दोस्ट और आप में जाधा atmospheric किस पे लगेगा, तो आप बोलोगी कि मैं हम पे लगेगा, क्यों कि हम तो earth के surface पे खड़ें, और earth के surface पे क्या होता है, pressure, atmospheric pressure maximum होता है, तो आप बोलोगे कि मैं हमारा जो दोस्ट है, वो भी तो पहाड पे खड़ा है ना, और पहाड भी क्या है, earth के surface पे है, लेकिन पहाड का जो base है, mountain का जो base है, वो earth के surface से जोड़ा हुआ है, बाकी उसका जो top है, उसका जो top है, वो तो earth के surface पे नहीं है ना, उसका जो top है, वो तो earth के surface से दूर जा चुका है, जितना जादा दूर आप earth के surface से जाओगे, उतना ही आपके उपर atmospheric pressure कम लगने वाला है, क्योंकि आप खुदी सोचो ना, आप जब यहां हो, तो आपके उपर इतनी सारी air है, तो इतनी सारी air का इतना सारा pressure, लेकिन आपका दोस कहा है यहां है, तो आपके दोस के उपर इतनी air लग रही है, तो इतनी कम air का इतना कम pressure, तो air का pressure जो है आपके दोस के उपर कम लगने वाला है, atmospheric pressure उसको कम जो है ना, realize होगा, तो यहाँ पर आपसे क्या बोला जा रहा है कि जब हम high altitude पर जाते हैं याने कि जब हम पहाड़ों पर जाते हैं तो पहाड़ों पर जाने के बाद क्या होता है atmospheric pressure जो है वो decrease हो जाता है जब आप surface पर हो उस समय आपका जो blood pressure है वो atmospheric pressure को क्या कर रहा है बैलेंस कर रहा है जिसके कारण हम atmospheric pressure से crush नहीं होते हैं लेकिन जब आप पहाड़ों पर जाते हो high altitude पर जाते हो उस समय atmospheric pressure कम हो जाता है लेकिन हमारी body का blood pressure है वो तो उतना ही रहता है हमारे body का blood pressure उतना ही रहता है atmospheric pressure कम हो गया जिसके कारण देखने पर लगता है कि हमारी body का blood pressure जादा हो गया आई बत समझ में फिर क्या होगा since our blood is at higher pressure than the outside pressure देखो सीधी सी बात है हमारी body body का जो blood pressure था वह था लेकिन इस हाई blood pressure से हम पर असर क्यूंनी पढ़ रहा था क्योंकि इस यहाई blood pressure को को बैल्ने स्कारा है किसका उल्टा सोच सकते हो खिया हमारे बाडी में अगर इतना जीरा-व्रेषआ है तो इसका असर पर क्यों नहीं को रहा वहार कि अध्मॉसफिर है वहांचारा को क्या कर रहा बैलस कर रहा है अब जब पहाड़ों पर जाते हो हाईट पर ते घांग अध तो atmospheric pressure हो गया है कम इसके कम होने के कारएंट हमारी body में जो blood pressure है कहने को तो यह change नहीं हुआ है यह तो वैसा का वैसा था जो blood pressure आपका अर्थ की surface पर था वही blood pressure आपका height पर भी है mountain पर भी है लेकिन क्योंकि mountain पर high altitude पर atmospheric pressure कम हो गया है तो आपका जो blood pressure होगा ना atmospheric pressure के respect में क्या हो जाएगा जादा हो जाएगा आई बात समझ में अभी तक तो जो high blood pressure था उसको atmospheric pressure क्या कर रहा था higher pressure than the outside pressure therefore some of the blood vessels in our body bust and nose bleeding takes place at high altitudes हमारी body में ना blood vessels तो होती है और ये जो blood vessels है ना इनकी बहुत सारी branches भी होती है बहुती fine tubes होती है इन fine tubes को पता है हम क्या बोलते हैं capillaries बोलते हैं तो हमारी नाक में जब बहुत सारी capillaries होती है और इन capillaries में मतलब की fine blood vessels इन capillaries में blood flow होता है ये blood क्या करेगा capillaries की दिवार की ओपर pressure लगाएगा जिसको क्या बोलेंगे blood pressure बोलेंगे अब जैसी हम पहाडों में गए नाक से खून आने लगा क्यों आने लगा क्योंकि जब तक हम surface पे थे जब तक हम ground पे थे उस समय तक तो आप बोल सकते हो कि blood pressure को atmospheric pressure ने maintain किया था balance किया था लेकिन जैसी हम पहाडों पे गए atmospheric pressure हो गया कम अब जो capillaries के अंदर blood का जो blood pressure है वो उसको balance करने वाला कोई नहीं है तो होगा क्या इस high blood pressure की चलते कुछ capillaries फट जाती है और फटने के कारएंड नाक में से खून निकलने लगता है आई बत समझ में तो दस nose bleeding usually occurs in those person who track to high mountains where the atmospheric pressure is much less than our blood pressure तो वो लोग जो की tracking वगड़र के लिए जाते हैं उचे-उचे पहाड़ों पर nose bleeding की समस्था उनमें बहुती common होती है I hope इतना सबको समझ में आया होगा अब एक और जो है ना मैं आपको बहुती basic सा एक you know experience बताती हूँ जो कि शायद आप लोगों ने कभी जहना experience किया होगा अगर आप flight में travel करते हो तो तो जब भी हम flight में travel करते हैं हमको पानी की बॉटल में दी जाती है पानी पीने के लिए अब हमने क्या किया है पानी बॉटल से पी लिया है पूरा नहीं पिया है तो पानी आपकी बॉटल में काम हो गया है ना तो वहां पे जगा बन गई उस space को कौन occupy कर लेगा aeroplane की flight की जो air होगी वो occupy कर लेगी तो आपने पानी पिया बॉटल में से पानी में बॉटल में जगा बन गई और उस जगा में हम बोलते हैं कि flight की जो air है वो आकर के बैठ गई अब flight की जो air है वो कैसी होती है कम pressure पे होती क्यों क्योंकि flight तो भाईया अर्थ की surface के ऊपर उ आपकी जो water bottle है इसके अंदर जो air भरी हुई है वो air कैसी है कम pressure वाली है आई बात समझ में अब क्या होगा जैसे हम land करेंगे और जैसे यह बोते हैं कि earth पर आएगा land करेंगा और जैसे यह bottle कहां आएगी earth पर आएगी earth की surface पर आएगी यह जो bottle होगी यह कुछ इस तरेके से crush हो जाएगी क्यों crush हो जाएगी क्योंकि अब ये कहां आ चुकी है land पर आ चुकी है अर्थ के surface पर आ चुकी है और Earth के surface पर atmospheric pressure कैसा होता है maximum होता है तो इस bottle के आस-पास जो air होगी वो क्या करेगी air pressure लगाएगी वो भी कैसा maximum वाला और इस maximum air pressure के कारण जो बॉटल है ना वह एकदम चपड़ जाएगी याने की एकदम shrink हो जाएगी आप बोलोगे कि मैं जो shrinkage है यह फ्लाइट के अंदर क्यों नहीं हो रहा था इसलिए नहीं हो रहा था क्योंकि फ्लाइट के अंदर पूरी की पूरी एयर कैसी थी कम प्रेशर पी थी है ना तो जैसे कि हमने हमिस्वेर वाला experiment देखा था कि आपकी यह क्या है पानी की bottle है इस पानी के vào बाद में पानी पैा था ना तो पानी पीनी के बाद इसके अंदर या आ गयी थी एयर भी कौन सी थी gdzie are वो एरोपेन की एर क्या करी थी, बोटल के उपर अंदर की तरफ प्रेशर लगा रही थी, अंदर वाली एर बाहर की तरफ प्रेशर लगाएगी, बाहर वाली एर अंदर की तरफ प्रेशर लगाएगी, तो दोनों ही जो एर प्रेशर लग रहे हैं, वो क्या कर रहे थे, एक द atmospheric कैसा pressure जो है ना कैसा लगने वाला है जादा लगने वाला है ऐसा नहीं है कि बॉटल के अंदर जो air है वो चली गई थी कहीं कि उसने जो है एयर प्रेशर लगाना छोड़ी दिया था नहीं बॉटल के अंदर air थी लेकिन वो air कौनसी वाली थी वो air थी एरोप्लेन वाली याने कि वो कम प्रेशर वाली air थी बॉटल के अंदर तो बॉटल के अंदर जो air थी वो आप बोल सकते हो कि कम प्रेशर लगा रही थी और बॉटल के बाहर जो air आई वो क्या कर रही थी ज्यादा प्रेशर लगा रही थी और इस ज्यादा प्रेशर के कारण अल्टीमिटी जो हमारी बॉटल है वो क्या हो जाएगी क्रश हो जाएगी आई बात समझ में आपके पास अगर एक खाली बॉटल हो बिसलेरी वाली प्लास्टिक वाली अगर आप क्या करोगे उसको सक करोगे सक करने के बाद क्या होता है उसकी पूरी की पूरी जो एयर है वो उस बोटल को crush कर देता है आप बोलोगे कि मैं जिस समय हमने उसके अंदर की एर नहीं निकाली थी उस समय क्यों वाटर बॉटल को जना atmospheric air crush ने कर पारी थी इसलिए निकर पारी थी क्योंकि उस समय बॉटल के अंदर बॉटल के अंदर खुदी क्या प्रेजेंट थी एयर प्रेजेंट थी और वो एयर क्या कर रही थी बाहर की तरफ प्रेशर लगा रही थी और बाहर का जो एट्मॉस्फेरिक प्रेशर है वो उसको अंदर की तरफ जो है ना क्रश करने की कोशिश कर रहा था तो अंदर वाली एयर का प्रेशर बाहर वाली एय लेक percent नहीं नहीं हो रहे थी अपने अंडर की एक़ यहाई अब तो बहाई आ एपने और I hope इतना सब को समझ में आया हुगा तो आज के सैशन में हमने atmospheric pressure के बारे में बहुत सारी बाते कर ली है in fact हमारा जो atmospheric pressure का जो topic है वो हो गया है complete अब हम मिलेंगे अपने next session में और next session में इस chapter के एक और नय topic को हम discuss करेंगे लेकिन तब तक आप क्या करेंगे आप visit करेंगे हमारी official website basically आपको google पर जाना है आपके टाइप करना है magnetbrains.com जैसी टाइप करोगे उसको search करोगे आपके सामने खोल जाएगी हमारी official website जैसी आप हमारी official website विजिट करोगे आपके सामने आएगा ये वाला page जहां पे लिखा रहेगा इंडिया नमबर वन 100% free online education platform इस page को जब आप और scroll करोगे तो आपके सामने option आएगा explore top courses का जहां पे आपके पास class 12 से लेकर के kinder garden सक्के सभी courses होंगे available अब suppose आपको क्या करना है class 8 से देखनी है तो जैसी आप class 8 पर click करोगे तो class 8 के सभी जो courses है वो आपके सामने यहां पे available हो जाएगे अब suppose आपको class 8 की science देखनी है तो आप यहां पे जाकर के जो है ना click करोगे जैसी click करोगे आपके सामने यहां पे class 8 science के सभी chapters जो की हमने अभी तक cover कर लिये हैं यह जो हम अभी cover कर रहे हैं सभी की सभी chapters यहां पे आपको दिखने लगेंगे अब suppose आपको chapter 1 ही देखना है crop production and management का जैसी आप इस पे click करोगे आपके सामने इस chapter का जो first lecture है introduction वाला वो खुल जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप इस chapter के सभी lectures देख सकते हो ना सिर्फ इस chapter के वर्कि सभी chapters के आप सभी lectures देख सकते हो यहां पर बहुत ही easily तो YouTube पर आपकी जो complaint होती है कि मैम आपके subject की playlist नहीं मिलती है तो उसमें वीडियो का जो sequence है वो उपर नीचे होता है तो जब आप हमारी official website visit करते हो ना तो यहां पर कोई भी confusion नहीं होती है क्यों कि यहां पर आपको सभी chapters के सभी lectures होते हैं एकदम properly sequence में arranged प्लस यहां पर सभी topics के होते हैं notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnet brains thank you for watching